हम एक पुतले रूपी रावण को हर साल मारते हैं, लेकिन हर आदमी के भीतर एक रावण रूपी प्रवृत्ति बैठी हुई है। हर इंसान के अंदर एक रावण बैठा है। हम अपने भीतर के रावण को नहीं मारते। अगर हम अपने भीतर के भी रावण को मार लें तो माँ में मातृत्व का दर्शन होगा, भाई में भाई का दर्शन होगा, पिता में पिता का दर्शन होगा। लेकिन आज क्या है? आज हर व्यक्ति के भीतर रावण है, इसलिए भाई के हक छीनता है। आज हर व्यक्ति के भीतर रावण है, इसलिए माँ को लात मारता है। आज हर व्यक्ति के भीतर रावण है, इसलिए अपने बच्चों को सही संस्कार नहीं देता। रावण ने भी यही किया था, भाई को लात मारा, माँ की बात को अनसुनी किया, नाना की बात को अनसुनी किया, पत्नी से झगड़ा किया, भाई से झगड़ा किया, गुरु से झगड़ा किया, किसी को नहीं छोड़ा। पिता को अपशब्द कहा। यही रावणी प्रवृत्ति है। अगर आज ऐसा कोई आदमी कर रहा है कि माँ के साथ गलत व्यवहार, पिता के साथ गलत व्यवहार, भाई के साथ गलत व्यवहार, अपने साथ गलत व्यवहार, बच्चे के साथ गलत व्यवहार। रावण चाहता तो अपने बच्चे को सही संस्कार दे सकता था, लेकिन अपने बच्चे को भी उसने पापी बनाया। आज अगर कोई आदमी ऐसा कर रहा है तो आप क्या सोचते हैं वो रावण था? वो रावण था। आज अगर कोई वैसा कर रहा है तो वो भी रावण से कम नहीं है। उस समय तो राम जी आए थे उसको नाश करने के लिए, आज कौन राम जी आएंगे? आज रावण अगर आपके अंदर है तो राम भी आपको बनना पड़ेगा। अगर हमारे भीतर कहीं से रावण की कोई प्रवृत्ति आ गई है तो आपको ही राम भी बनना पड़ेगा और खुद ही रावण से लड़ना पड़ेगा और खुद ही अपने भीतर उन विचारों को मिटाना पड़ेगा। इसलिए मैंने कहा कि यह जीवन बड़ा अनमोल है, न जाने किस घड़ी किस मुकाम पर जीवन का दीपक बुझ जाए, कब किससे बिछुड़ना हो जाए। कोई ज़रूरी है कि आदमी बूढ़ा होकर ही मरेगा? कई बार जवानी में भी आदमी गुजर जाता है, बचपना में भी गुजर जाता है। जीवन बड़ा क्षणभंगुर है, इसलिए जो जीवन क्षणभंगुर है उसमें विवाद के साथ जीने से क्या फ़ायदा, विषाद के साथ जीने से क्या फ़ायदा, झगड़े के साथ जीने से क्या फ़ायदा। इतना अच्छा हो कि हम प्रेम भक्ति के साथ जिएं, आनंद के साथ जिएं, खुद भी आनंदित रहें, दूसरे को भी आनंद बांटें, बच्चों में भी दिव्य संस्कार दें, माता-पिता भी खुद संस्कारी बने। देखिए फिर जीवन स्वर्ग से भरा होगा, जीवन आनंद से भरा होगा। इसके लिए ही तो लोग मेहनत करते हैं। इतनी मेहनत जो आदमी करता है, इतनी कमाई करता है, किसके लिए करता है? कि हम सुखी रहें, हम सुख पा सकें, शांति पा सकें, आनंद पा सकें। इस धरती पर एक चोर भी है, आप उससे पूछिएगा कि तुम चोरी क्यों करते हो, वो कहता है सुख पाने के लिए। इस धरती पर एक चोर भी चोरी सुख पाने के लिए करता है। ये अलग बात है कि चोरी में सुख नहीं है, दुख है। सुख का रास्ता ही अलग है और वो रास्ता हमें सत्संग से मिलता है। तो यह ध्यान रखें कि क्या पता इस जीवन में कब किससे बिछुड़ना हो जाए। कई बार माता-पिता रहते हैं और बच्चे चल बसते हैं, कई बार बच्चे रहते हैं माता-पिता चल बसते हैं, कई बार पति है पत्नी चली गई, पत्नी है पति चला गया, कई बार बड़ा भाई बच रहा है छोटा भाई चला गया। यही जीवन का खेल है। तो कब किसको कहाँ कैसे जाना हो कोई नहीं जानता। आज जीवन मिला है, सोचिए विचारिए कि हमें अपने जीवन को सत्य से सजाना है, भक्ति से सजाना है। अच्छे अच्छे कपड़े तो आप खरीद लेंगे बाजार से, लेकिन अच्छे संस्कार आपको सत्संग से मिलेंगे। जैसे शरीर में हम अच्छे कपड़े डालते हैं तो शरीर सुंदर लगता है, ऐसे ही जब हम अपने मन में अच्छे विचार डालते हैं, अच्छे संस्कार डालते हैं तो आपका व्यक्तित्व अच्छा लगता है। एक व्यक्ति की पहचान, एक व्यक्ति की सुंदरता सिर्फ कपड़ों से नहीं होती। कपड़ों से जो सुंदरता है या चेहरे से जो सुंदरता है वो क्षणिक है। मान लीजिए कोई बहुत सुंदर आदमी है और वो मुख से कड़वा बोलता है, गाली देता है, आप उसको पसंद करेंगे? नहीं करेंगे। लेकिन कोई चेहरा से भले सुंदर ना हो, उसकी वाणी मीठी है, उसका, उसकी वाणी में मिठास है, ईमानदारी है, आप उसको पसंद करेंगे। माता सबरी बहुत सुंदर नहीं थी, गांधी जी सुंदर नहीं थे, लेकिन उनका जीवन, उनका विचार इतना सुंदर था कि आज उनकी पूजा होती है। और फिल्मी जगत में बहुत से हीरो हीरोइन है, बहुत सुंदर है, उसकी पूजा होती है। कहीं कोई मंदिर है? किसी घर में नहीं कि अगरबत्ती घुमाओ। जब भी पूजा होगी महापुरुषों की होगी, सती सावित्री की होगी, अनसुईया की होगी, सबरी की होगी, गांधी जी की होगी, राम जी की होगी, कबीर साहब की होगी, नानक देव की होगी, रैदास की होगी, पूजा इन्हीं की होगी। बाबा साहेब की पूजा होगी, भगत सिंह की पूजा होगी, पूजा इनकी होती है। इसलिए मैंने कहा कि यह जीवन क्षणिक है, यह जीवन नश्वर है, न जाने यह जीवन का दीपक कब बुझ जाए। इसलिए इससे पहले कि जीवन का दीपक बुझे, हमें अपने भीतर वह ज्योति जगाना है।